आईए, यूट्यूब पर पॉड्कास्ट के बारे में बात करें। यूट्यूब पर क्रियेटर्स के बीच ये फॉर्माट तेजी से लोकप्रिय हो रहा है। इससे क्रियेटर्स अपने दर्शकों के साथ नए तरीकों से जुड़ रहे हैं और अपनी बात उन तक पहुचा रहे हैं। पॉड्कास्ट क्रियेटर्स को वीडियो और प्लेइलिस्ट के लिए स्पेशल बैज मिलते हैं। इसके साथ साथ वे ओफिशल सर्च कार्ड के लिए और यूट्यूब डाट कॉम स्लाश पॉड्कास्ट पर दिखने के लिए एलिजिबल होते हैं। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि यूट्यूब स्टूडियो में पॉड्कास्ट कैसे बनाया जाता है। पॉड्कास्ट की पर्फॉड्कास्ट को गहराई से कैसे समझते हैं और यूट्यूब पर पॉड्कास्ट करने के बहतरीन तरीकों के बारे में बताएंगे। आईए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि यूट्यूब स्टूडियो में पॉड्कास्ट कैसे बनाया जाता है यूट्यूब पर पॉड्कास्ट एक प्लेलिस्ट होती है और इस प्लेलिस्ट में मौझूद विडियो पॉड्कास्ट के एपिसोड होते है नया पॉड्कास्ट बनाने के लिए यूट्यूब स्टूडियो में जाकर create या बनाएं और फिर नया पॉड्कास्ट बनाने के लिए इस विकल्प को चुने इसके बाद पॉड्कास्ट की प्लेलिस्ट की जानकारी डाले इसमें ये चीजे शामिल है ध्यान दें कि ये थमनेल, square या चौकोर होना चाहिए सेव करने के लिए create या बनाएं पर क्लिक करें पॉड्कास्ट की प्लेलिस्ट बना लेने के बाद नए या मौजूदा वीडियो को इसमें जोड़ा जा सकता है कोई वीडियो अपलोड करते समें, जब वीडियो के बारे में जानकारी दी जाती है तो उसी प्रॉसेस के दौरान podcast में कोई नया वीडियो जोड़ा जा सकता है इसके लिए podcast की वह प्लेलिस्ट चुने, जिसमें नया वीडियो जोड़ना है पॉड्कास्ट की किसी प्लेलिस्ट में मौजूदा वीडियो जोड़े जा सकते हैं इसके लिए Content टैब पर जाकर एक या उससे ज्यादा ऐसे वीडियो चुनें जिन्हें किसी प्लेलिस्ट में जोड़ना है इसके बाद Add to Playlist या Playlist में जोड़ें चुनें आईए अब समझते हैं कि किसी मौजूदा प्लेलिस्ट को पॉड्कास्ट की प्लेलिस्ट के तौर पर कैसे सेट किया जाता है यूट्यूब स्टूडियो में जाकर Content टैब और फिर Playlist पर क्लिक करें जिस प्लेलिस्ट को पॉड्कास्ट के तौर पर सेट करना है उसके तीन बिंदू वाले मेन्यू पर क्लिक करें और इसे पॉड्कास्ट की रूप में सेट करने के विकल्प चुनें यहां आप पॉड्कास्ट की प्लेलिस्ट का टाइटल, उसका डिस्क्रिप्शन और या किसे दिखेगा वाली सेटिंग को चेक कर लें साथ ही, पॉड्कास्ट के लिए एक स्क्वेर या चौकोर थमनेल भी जोड़ें पॉड्कास्ट प्लेलिस्ट के लिए यह स्टेप जरूरी है यूट्यूब स्टूडियो में आपके सभी पॉड्कास्ट दिखते हैं इसके लिए कॉंटेंट पर जाकर पॉड्कास्ट टैप पर जाएं यहां पर किसी भी समय अपने पॉड्कास्ट की जानकारी में बदलाव किया जा सकता है साथ ही वीडियो के लिए डीफॉल्ट तोर पर सेट किये गए ओर्डर को भी बदला जा सकता है अगर आपके पॉड्कास्ट के एपिसोड का कॉंटेंट एक दूसरे से जुड़ा हुआ है तो वीडियो का ओडर इस तरह से सेट करें कि नए एपिसोड पहले दिखें और पुराने बाद में अगर आपके पॉड्कास्ट के एपिसोड सीरियल हैं पॉटकास्ट की प्लेलिस्ट यूट्यूब पर पॉटकास्ट की सुविधाओं के लिए eligible होती है जैसे podcast badge, official search card पाना और youtube.com slash podcasts पर दिखना पॉटकास्ट यूट्यूब music आप पर भी उपलब्ध होंगे अब देखते हैं कि अपने podcast की performance को गहराई से कैसे समझा जा सकता है आपको YouTube Studio के analytics section में overview या खास जानकारी वाले tab में अपने podcast की performance का snapshot मिलेगा इससे यह पता चलता है कि podcast को कितने view मिले और उसे कुल कितने समय देखा गया है किसी एक podcast की performance के बारे में ज्यादा जानने के लिए podcast analytics या podcast से जुड़े आकड़े देखें पर क्लिक करें अगर आपके पास कई podcast हैं तो उस podcast के title पर क्लिक करें जिसका data आपको जानना है यहाँ पहुँचने का एक और तरीका है studio में जाएं इसके बाद content टैब पर क्लिक करें और फिर podcast टैब पर जाएं अब जिस podcast की performance के बारे में आपको गहराई से समझना है उसके जानकारी विकल्प पर क्लिक करने के बाद analytics पर क्लिक करें overview या खास जानकारी वाले टैब पर आपको aggregate की गई metric दिखेगी जिसमें podcast playlist में मौजूद विडियो के कुल view, देखने का कुल समय और अनुमानित revenue वगेरा की जानकारी दिखेगी यह जानकारी चुनी गई time range के हिसाब से दिखेगी इस टैब में सबसे अच्छा perform करने वाले एपिसोड भी दिखेंगे आपको content टैब में वे खास पल दिखेंगे जिनकी वजह से दर्शकों ने आपके podcast पर ज्यादा समय बिताया साथ ही यह जानकारी भी दिखेगी कि दर्शक आपके podcast विडियो तक कैसे पहुँचते हैं आपको दर्शक टैब में दर्शकों के demographics यानिकी उनकी उम्मर, लिंग वगेरा की जानकारी दिखेगी अगर आपके podcast पर कमाई की सुविधा चालू है तो revenue टैब में आपको अनुमानित revenue और सबसे ज़ादा कमाई करने वाले content की जानकारी मिलेगी आखिर में बात करते हैं podcast creators के काम आने वाले कुछ असरदार तरीकों की अपने channel पर मौझूद हर podcast के लिए उसकी एक public playlist बनाएं इस playlist में किसी show के सभी season के पूरे-पूरे episode शामिल होने चाहिए इन्हें उस order में set करें जिस order में दर्शकों को दिखाना है इससे fan आपके podcast के सभी episode एक ही जगह पर पा सकेंगे अगला तरीका है अपनी playlist का title वही रखें जो आपके podcast का नाम है podcast की playlist के title में extra शब्द ना जोड़ें इसमें podcast शब्द भी तब तक ना लिखें जब तक की वह आपके show के नाम में ना आता हो इससे YouTube पर दर्शक आपके podcast show को असानी से ढूंड पाते हैं इसके अलावा podcast की playlist में clip, दूसरे podcast या अन्य चैनलों की वीडियो ना डालें और आखिर में अपनी playlist के description में ज्यादा से ज्यादा जानकारी शामिल करें इससे podcast सुनने वाले नए लोगों को आपका podcast खोजने में आसानी होती है इन सुझावों से YouTube पर अपने podcast को ज्यादा दर्शकों तक पहुचाने और दर्शकों की दिल्चस्पी बढ़ाने में मदद मिलेगी साथ ही podcast के content को podcast से जुड़ी सुविधाएं पाने के लिए eligible बनाने में भी मदद मिलेगी YouTube पर podcast के बारे में और जानने के लिए description में दिये गए link पर जाएं वीडियो देखने के लिए धन्यवाद